नमस्कार दोस्तों, gharelu khabar चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप लोग, यह बताने के लिए कमेंट में गणपति बप्पा मौर्य जरूर लिखें। दोस्तों अगर आप घर में गणपति की स्थापना कर रहे हैं ganesh chaturthi पे, तो इस दिन आपको भूल कर भी गणपति स्थापना में ये गलतियां नहीं करनी है, आपको संभल के रहना है। वो कौन सी ऐसी गलतियां हैं जो कि आपको गणपति स्थापना में नहीं करनी है, उसका डिटेल्स जानकारी मैं दूंगी। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। दोस्तों बहुत से लोग अपने घरों में ganesh chaturthi पर गणपति की स्थापना करते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा दस दिनों तक पूरे श्रद्धा भाव से गणपति की पूजा अर्चना करते हैं, लेकिन अनजाने में हम कुछ ऐसी गलतियां कर जाते हैं जिससे गणपति उत्सव के प्रभाव में कमी तो आ जाती है, साथ ही उनके दुष्परिणाम भी होते हैं। तो चलिए जानते हैं वो कौन से कार्य हैं जो कि हमको ध्यान देना है। सबसे पहले है गणपति को भोग लगाए बिना भोजन ना करें। शास्त्रों के अनुसार गणपति को प्रथम पूजनीय माना जाता है, इसलिए यदि घर में गणपति स्थापना करें तो सर्वप्रथम गणपति को भोग लगाएं, तभी घर के सदस्य भोजन ग्रहण करें। गणपति बप्पा पे चढ़ी हुई सामग्री इधर उधर कहीं भी ना डालें, ना ही किसी जल में डालें। उसको कहीं भी कच्ची ज़मीन में गड्ढा करके और उसमें उसको दबा दें। कहा जाता है कि गजानन को भोजन अति प्रिय है, खासकर घर पर बनाए हुए मोदक, इसलिए ऐसा करने से गणपति रुष्ट हो जाते हैं। इसलिए आपको सामान, उनकी सामग्री जो है वो इधर उधर आपको नहीं फेंकना है, ध्यान देना है। काला या नीला आसन न दें। गणपति स्थापना के दौरान गणपति बप्पा को काला या नीला आसन भूल कर भी न दें, अन्यथा घर के सदस्यों में अत्यधिक मानसिक तनाव होने लगते हैं। यहाँ तक कि पूजा के दौरान भी काले या नीले वस्त्र ना धारण करें। तुलसी न अर्पित करें। ऐसी मान्यता है कि गणपति को कभी भी भोग में तुलसी दल या तुलसी पत्ती न अर्पित करें, क्योंकि एक पौराणिक कथा के अनुसार एक बार तुलसी ने गणपति की तपस्या भंग करके उसके सामने विवाह का प्रस्ताव रखा था और इसी बात से गणपति तुलसी से रुष्ट हो गए थे। इसलिए आज भी भोग में तुलसी अर्पित करने से गजानन अप्रसन्न हो जाते हैं। गणपति के स्थान में अंधेरा ना करें। गणपति की स्थापना घर के लिए सुख का संदेश देता है, इसलिए गणपति की स्थापना जिस स्थान पर करें उस स्थान को हमेशा प्रकाशमय रखें। उस स्थान पर भूल कर भी अंधेरा न रखें, ऐसा करना अनिष्ट का संकेत होता है। गणपति को अकेला ना छोड़ें। ऐसा माना जाता है कि गणेश उत्सव के दौरान गणपति साल में एक बार हमारे घर आते हैं, इसलिए जिस स्थान पर गणपति स्थापना हो वहाँ कोई ना कोई अवश्य रहे। गणपति बप्पा को भूल कर भी अकेला ना छोड़ें। तो दोस्तों ये कुछ ज़रूरी बातें थी जो कि आपको गणपति स्थापना से पहले ध्यान देने योग्य है, अन्यथा अनिष्ट हो जाएगा, उसका दुष्परिणाम आपको भोगने पड़ सकते हैं। तो आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.